स्वागत स्वागत है आपका मेरे चैनल में और आप देख रहे हैं BYOMKESH JEE को। देखिए, इन दिनों मैं सिर्फ cc1 का क्वेश्चन डाल रहा हूँ जो सभी के लिए बेनिफिशियल है। कुछ लोग हमारे भाई बंधु भैया बहन जितने भी लोग हैं उनको प्रॉब्लम हो रहा है कि नोट्स नहीं है, पढ़ेंगे कैसे, क्या है। इसीलिए मैं किताब का मटेरियल ही आपके सामने रखता हूँ ताकि आप इसको भी देख करके अपना तैयारी को एग्ज़ाम का कर सकेंगे। तो यह जो क्वेश्चन है आज डिस्कशन हो रहा है वो है equilibrium of the firm under perfect competition and industry, दोनों चलता है। तो आज इस क्वेश्चन पर हम चर्चा करेंगे और ये क्वेश्चन बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन पर जो चर्चा चलेगा आप मेरी बातों को अंत तक सुनेंगे। सभी भैया बंधु भाई बहन से यही निवेदन है कि आप लोग क्वेश्चन को पूरा सुनिए। जब मैं समझाता हूँ उस दौर में अगर आप पूरा सुनेंगे तो आपको कंसेप्ट क्लियर होगा, ठीक है। तो समय ना गवाते हुए चैनल पे जो है आगे सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। एक बार से मैं आप लोग को और अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए। तमाम भैया बहन सभी का प्यार बहुत मिल रहा है और मेरे वैसे भैया बंध बंधु जो कि सिर्फ इस चैनल पर ही आंसर देखने के लिए आए हुए हैं, तो उनसे ये एक निवेदन है कि आप लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए, क्योंकि हमारे बहुत सारे भैया बंधु हैं जो चैनल पर चैनल लिंक तो आता है वो खोल के देख लेते हैं, लेकिन लाइक करना उनके हिसाब से शायद हो सकता है उचित ना हो। तो आपसे निवेदन है कि आप लाइक ज़रूर करिए और सब्सक्राइब तो करिए ही करिए। सब्सक्राइब करने से क्या होगा कि इस, इस तरह का बहुत सारा वीडियो आपको मिलेगा। तो चलिए समय ना गवाते हुए हम आगे चलेंगे। आज का डिस्कशन है पूर्ण प्रतियोगिता के अंतर्गत फर्म एवं उद्योग का संतुलन का डिस्कशन करेंगे, जो असाइनमेंट का क्वेश्चन था क्लास में जो हमारे डिपार्टमेंट हेड के द्वारा लिखाया गया था। तो पूर्ण प्रतियोगिता पहले क्या होता है ये समझ लीजिए। पूर्ण प्रतियोगिता मतलब जहाँ पदार्थों को के उत्पादित करने तथा बेचने वाली फर्मों अथवा विक्रेताओं की संख्या अधिक हो, मतलब बेचने वाला भी लोग ज़्यादा हो और खरीदने वाला भी लोग ज़्यादा हो, ठीक है। पूर्ण प्रतियोगिता बाजार तब विद्यमान होता है जब कुछ कंडीशंस पूरे होते हैं। तो प्रत-, पदार्थ को उत्पादित करने वाले मतलब बहुत सारे प्रोड्यूसर और बहुत सारे कंज्यूमर, सभी फर्म द्वारा उत्पादित पदार्थ बिल्कुल समान हो। जितना भी फर्म कोई भी प्रोडक्शन करती है गुड्स का या कमोडिटीज़ का, वो सब इक्वल वैल्यू और इक्वल एज का होता है। विक्रेता और क्रेता दोनों को बाजार में प्रचलित कीमत के विषय में जानकारी प्राप्त होती है। खरीदने वाला और बेचने वाला, प्रोड्यूसर और सेलर और बायर दोनों को जो है प्राइस का इफेक्ट और प्राइस के बारे में पूरा नॉलेज होता है। उद्योग में फर्म स्वतंत्र रूप से प्रवेश कर सकते हैं तथा उसे बाहर जा सकती है, मतलब बहुत सारी फर्म जो है इसमें इंडिपेंडेंटली आ सकती हैं, ज्वाइन कर सकती हैं और एग्जिट होने का भी चांसेस है। तो प्रतियोगिता के इन चार शर्तों को विस्तार से समझ लीजिए। तो विस्तार से समझने के लिए आप अपना इस पर डिस्कशन करके रख सकते हैं, लेकिन हमको जो डिस्कशन करना है सबसे पहले कि पूर्ण प्रतियोगिता के अंतर्गत फर्म के एवं उद्योग का संतुलन का जो चर्चा हो रहा है, उद्योग का संतुलन की परिभाषा क्या होती है? तो सबसे पहले उद्योग के संतुलन की परिभाषा क्या है, तो इसका दो पार्ट होता है। एक है शॉर्ट रन कॉम्पिटिटिव इक्विलिब्रियम, जो कि पिछले साल के क्वेश्चन पे है, अल्पकालीन संतुलन। और हमारे पोर्शन में इस बार जो क्वेश्चन आया है वह है दीर्घकालीन संतुलन। ठीक है, मैं अभी आपको लिए चलता हूँ। ये रहा पूर्ण प्रतियोगिता के अंतर्गत दीर्घकालीन संतुलन, इधर है, यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं, यहाँ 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 मेरा जहाँ उंगली है उस पर यह क्वेश्चन है। मैं आपको ऐसे करके दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है पूर्ण प्रतियोगिता में फर्म का दीर्घकालीन संतुलन, है ना। अब इसी में चलेगा डिस्कशन। तो सबसे पहले जो क्वेश्चन है वो पहले समझा दूँ कि संतुलन का एग्जैक्ट मतलब क्या होता है। कि संतुलन शब्द जो प्रयोग हुआ है अर्थशास्त्र में उसका क्या अर्थ है, पहले ये भी समझना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। आप क्वेश्चन क्या करते हैं, रट लेते हैं, रटने से अच्छा है सिग्निफिकेंस को याद रखेंगे। संतुलन शब्द कहाँ से आया, अगर क्लास में ही पूछ दिया जाएगा तो कैसे बताएंगे, कोई आपको पूछ देगा तो आप क्या कहेंगे, हम नहीं जानते हैं। ये तो बहुत साधारण सा शब्द है जिसका अर्थ कोई भी बता सकता है। तो संतुलन शब्द का जो प्रयोग हुआ था सबसे पहले वो फिजिक्स में हुआ था। और फिजिक्स में जो हुआ है तो किस चीज़ के लिए हुआ था मैं वो भी आपको बता देता हूँ। संतुलन शब्द का अर्थशास्त्र में क्या मतलब था वह भी हम अभी आपको जस्ट बताएंगे। तो संतुलन मतलब यानी इक्विलिब्रियम शब्द का प्रयोग कहाँ किया गया था, तो देखिए यहाँ पर एक लैंग्वेज में लिखा हुआ है, इक्विलिब्रियम शब्द का प्रयोग अर्थशास्त्र में जो किया गया है यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर जो है क्वेश्चन है, इक्विलिब्रियम शब्द का प्रयोग अर्थशास्त्र में भौतिकी फिजिक्स से लिया गया। ठीक है, समान विद्यमान है जिसमें समान तुलना की वह स्थिति जिसमें विरोधी शक्तियों या प्रवृत्तियों एक दूसरे को निष्प्रभाव कर देते हैं। प्रोफेसर स्टिगलर द्वारा दी गई संतुलन की परिभाषा, संतुलन वह स्थिति है जब क्या होता है, संतुलन क्या है, संतुलन वह स्थिति है जब किसी भी आ, तो मैं बता रहा था कि संतुलन वह स्थिति है जिसमें क्या होता है कि एक किसी भी एक पदार्थ की तुलना दूसरी तुलना के साथ की जाती है, समान की जाती है, और जिसका जो बाहरी विरोध होता है या शक्तियों का जो प्रवृत्तियों का जो प्रभाव होता है वो नहीं होता है। संतुलन वह स्थिति जिसमें गति की शुद्ध प्रवृत्ति ना हो। हमें शुद्ध प्रवृत्ति का उल्लेख इस स्थिति पर बल देने के लिए करते हैं, वह स्थिति अवश्य रूप से आकस्मिक जड़ता की ओर नहीं होती है। संतुलन शब्द का प्रयोग जो विश्रामावस्था और आ, जो अस्थिरता की अवस्था है उसके लिए भी होता है। प्रोफेसर जे के मेहता, स्टिगलर और आदि आदि जो अर्थशास्त्री थे, उन्होंने संतुलन के अर्थ को यहाँ पर दूसरे मीनिंग में समझाया है। तो संतुलन के बारे में आपको जानकारी मिल गई कि इसका प्रयोग सबसे पहले फिजिक्स में किया गया। फिजिक्स के बाद संतुलन का प्रयोग अलग अलग विषयों में किया गया। लेकिन जब हम इकोनॉमिक्स की बात करेंगे तो संतुलन शब्द इक्विलिब्रियम का जो प्रयोग हुआ वो आर्थिक संतुलन के रूप में हुआ। चलिए तो अब हम अपने प्रश्न के उत्तर पर चलते हैं और यहाँ पर डिस्कशन करेंगे। तो संतुलन का जो एग्जैक्ट अर्थ है दीर्घकालीन में क्या है, तो सबसे पहला पॉइंट आपको जो लिखाया गया है उद्योग का संतुलन, ठीक है, की परिभाषा लिखाया गया ना। तो उद्योग के संतुलन की परिभाषा लिखाया गया। देखिए मैंने भी लिखा है, बहुत तेजी से लिखाया गया, हैंडराइटिंग तो कुछ सही नहीं है लेकिन फिर भी पढ़ देता हूँ ताकि क्लियरली सबको समझ में आ जाए। तो उद्योग के संतुलन के शर्त की परिभाषा क्या है कि कोई उद्योग सामान्य अवस्था में संतुलन की अवस्था में तब माना जाता है जब उस उद्योग में वस्तु की कुल उत्पादन मात्रा के विस्तार या संकुचन का कोई प्रवृत्ति नहीं। संतुलन का मतलब ही होता है कि ना प्रोडक्शन में कुछ बढ़ा रहे हैं ना हम कुछ घटा रहे हैं, ठीक है। अब कहता है कि उद्योग की उत्पादक मात्रा में परिवर्तन नहीं, परिवर्तन नहीं होती है। उद्योग की उत्पादन मात्रा में परिवर्तन की प्रवृत्ति ना हो, अस्थिरता बनी रहे। और जो संतुलन है, आ, आर्थिक संतुलन जिसको हम कह रहे हैं, इकोनॉमिकल बैलेंस या इक्विलिब्रियम के बारे में जो बात करते हैं, तो वो क्या है, वो यह कह रहा है कि वस्तु के द्वारा उत्पादित वस्तु का जो उत्पादन हो रहा है उसकी मात्रा में विस्तार या संकुचन ना होकर अस्थिरता बनी होनी चाहिए। अब इसके लिए कुछ शर्तें हैं। तो उसके द्वारा उत्पादित वस्तु के मांग की मात्रा कहता है उसके द्वारा उत्पादित वस्तु की पूर्ति के बराबर हो, मतलब जो वस्तु की मांग की गई है बाजार में, यानी कि मैं एक कलम की बात करता हूँ कि अगर कलम के कलम की मांग की गई है और कलम के मांग और कलम की पूर्ति को बाजार में अगर हम क्या करें, बराबर या समान रूप से उपलब्ध करा दें, तो कहा जाएगा कि कलम या जो वस्तु है इसके लिए, कलम के लिए, या सीधा बोल सकते हैं कलम के लिए वस्तु, जो हमारा कलम यहाँ पर हमने एग्जाम्पल लिया है, उसके लिए बाजार क्या है, संतुलन की अवस्था में है। अब कहता है कि उद्योग अपनी पूर्ति को घटाने अथवा बढ़ाने की प्रवृत्ति अवश्य बनी रहेगी। पूर्ति कभी, अब मान लीजिए कि सप्लाई बहुत कम है और डिमांड बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो ऐसे केस में इंडस्ट्री क्या करेगा कि सप्लाई को बढ़ाने के लिए जोर मारेगा, परिस्थितियों को बदलेगा, अपने जो है उत्पादन की क्षमताओं को चेंज करेगा, उत्पादक निर्धारक तत्व जो है लैंड लेबर कैपिटल कॉस्ट यानी भूमि, मजदूर और जो आपका श्रम है, ठीक है, पूंजी, इस पर जो है बदलाव करने की कोशिश करेगा। उदाहरण स्वरूप मानिए कि यदि किसी प्रचलित कीमत पर वस्तु की मांग मात्रा अधिक हो, मान लीजिए कि किसी, जैसे यही पेन का दाम दस रुपया है, ठीक है, तो यदि किसी प्रचलित कीमत की पर वस्तु की मांग की मात्रा अधिक हो कि दस रुपया है और ये कलम बहुत अच्छा परफॉर्मेंस बाजार में कर रहा है, तो इसकी मांग की मात्रा ज़्यादा है, मतलब इस पर डिमांड ज़्यादा है, और जिस तरह से डिमांड है उस तरह से इसका सप्लाई नहीं है बाजार में, मतलब मांग मात्रा अधिक है और पूर्ति की मात्रा अपेक्षाकृत कम है, तो उद्योग अपने उत्पादन को बढ़ाने के लिए प्रेरित होगा। कि यह कंपनी वाला क्या करेगा, सेलो कंपनी ये बोलेगा कि हमको कलम का प्रोडक्शन ज़्यादा करना चाहिए ताकि मार्केट की डिमांड को हम कवर कर जाएं। एक कंडीशन तो यह होगा कि जब वस्तु के मांग की मात्रा अधिक हो जाए और पूर्ति कम हो जाए, तो ऐसी परिस्थिति में उत्पादक क्या करेगा, प्रोड्यूसर क्या करेगा, कंपनी में अपना जो है आगे बढ़ाने का कोशिश करेगा, प्रोडक्शन यूनिट को बढ़ाने की कोशिश करेगा, ठीक है, उत्पादन की मात्रा में बदलाव की कोशिश करेगा। लेकिन ठीक इसके विपरीत मान लीजिए कि यह कंपनी, यह जो कलम है, उद्योग की वस्तु की मांग उद्योग द्वारा उसकी पूर्ति से कम हो। मान लीजिए कि जितना सप्लाई बाजार में सौ कलम का होना चाहिए वो ना सौ कलम है, पचास कलम पर ही रह गया, ठीक है, तो वस्तु की मांग उद्योग द्वारा उसकी पूर्ति से कम हो तो उद्योग अपना उत्पादन अथवा पूर्ति घटाने के लिए प्रेरित होगा, ठीक है, उद्योग अपना क्या करेगा, उत्पादन और पूर्ति घटाने के लिए प्रेरित होगा। कि मान लीजिए कि इसका पचास यूनिट बाजार में बिकता है तो सौ यूनिट का प्रोडक्शन करके कोई फायदा नहीं है कंपनी को, तो वो क्या करेगा, अपने सप्लाई को कम कर देगा और डिमांड के साथ ले जाएगा। तो देखिए पहले वाली परिस्थिति में मांग ज़्यादा थी, पूर्ति कम थी, तो पूर्ति बढ़ाने के लिए उत्पादक अपने बाकी सब परिस्थितियों में बदलाव लाने की चेष्टा कर रहा है। लेकिन दूसरे में सप्लाई ज़्यादा है, डिमांड कम है, तो भी वही करना चाहेगा, क्योंकि वह हर एक परिस्थिति में क्या करना चाहता है। पहले वाले परिस्थिति में मांग ज़्यादा था, दूसरे वाले परिस्थिति में पूर्ति ज़्यादा हो गया, तो दोनों परिस्थितियों में वह संतुलन को प्राप्त करना चाहता है, इसीलिए वृद्धि या कमी कर रहा है। तो इसी को हम लोग क्या कहेंगे कि यह उद्योग जो है अपनी उत्पादन और मांग के बीच के संबंध को संयमित या समान रखने के लिए संतुलन की अवस्था को अपनाना चाहता है। यही इसका निष्कर्ष हुआ। अब इसका एक निष्कर्ष क्या है वो समझिए। इस पर तो हमने जो बहस किया वो तो कर ही लिया, अब इस पर एक निष्कर्ष समझना चाहिए, जिससे क्या होता है कि क्लियर बेसिक पॉइंट्स होते हैं। मान लीजिए कि वस्तु की जिस मात्रा और कीमत पर उसका मांग वक्र और पूर्ति वक्र एक दूसरे के कटेगा, मान लीजिए जिस जिस लेवल पर, जिस पर वह इक्विलिब्रियम में आ जाएगा, जिस पॉइंट पर, देखिए मैं आपको एग्जाम्पल पर समझता हूँ, समझा देता हूँ ताकि आप अच्छे से समझ जाएं। मान लीजिए कि यह एक ग्राफ हम आपको बता रहे हैं, ठीक है, पेन बहुत हल्का दिख रहा है, पेन दूसरा यूज कर लेता हूँ ताकि सबों को दिख जाए।
तो मान लीजिए कि यह एक वस्तु है, यहाँ पर एक्स वस्तु है और यहाँ पर मतलब एक्स वस्तु मतलब उसकी मात्रा हो गई और यहाँ पर जो है वाई एक्सिस है। अब मान लीजिए कि किसी वस्तु का डिमांड कर्व ऐसे है और किसी वस्तु का पूर्ति वक्र ऐसे है, तो जिस पॉइंट पर ये काटा वहाँ से ऐसे और ऐसे, मतलब ये हो गया इसकी मात्रा और ये हो गया इसकी मांग। तो ये मा, मांग और पूर्ति दोनों आप ले लीजिए, मांग और पूर्ति दोनों को हम वाई अक्ष पर दिखाते हैं। तो जिस परिस्थिति में वस्तु की मांग, ये हो गया आपका डिमांड कर्व, ये हो गया मांग वक्र और ये हो गया आपका पूर्ति वक्र, मतलब ये सप्लाई कर्व और ये डिमांड कर्व। जिस वस्तु, जिस जगह पर ये एक दूसरे को ऐसे करके काट लिया, मतलब ग्राफ बना इधर से पूर्ति वक्र और इधर से मांग वक्र, यहाँ पर एक दूसरे को काट कर दिया। ऐसी परिस्थिति में क्या होगा कि बाजार या उत्पादक अपने आप को संतुलन की अवस्था में समझेगा। अब कहता है कि दूसरे शब्दों में कोई दीर्घकालीन संतुलन में तब होता। अब देखिए हमारा टॉपिक का डिस्कशन क्या है कि दीर्घकालीन संतुलन क्या होगा। जो आपका अल्पकालीन है वो तो अभी चर्चा करना नहीं है, दीर्घकालीन। तो दीर्घकालीन संतुलन तब होता है जब उसकी सभी फर्में कम से कम सामान्य लाभ प्राप्त करें। मतलब अब उद्योग और फर्म के बीच में क्या होगा, तो मान लीजिए कि हम आज एक कंपनी खोलना चाह रहे हैं, ठीक है, हम एक कंपनी खोलना चाह रहे हैं और हम एक उद्योग लगाना चाह रहे हैं, इस दोनों में अंतर है। उद्योग इंडस्ट्री जो होता है वो बड़े स्केल पर काम करता है और कंपनियाँ जो होती हैं उनके अंदर छोटे-छोटे स्केल पर काम करती हैं। तो अगर किसी इंडस्ट्री को, मान लीजिए किसी उद्योग को, किसी उद्योग को बहुत बड़ा उद्योग है, उसके अंदर में ये हो गया उद्योग और इसके अंदर में होगा फर्म, ठीक है। तो उद्योग को अगर लंबे समय तक लॉन्ग रन फायदा लेना है, यानी कि संतुलन में रहना है, तो ऐसी स्थिति में फर्म जो इसके अंदर जितनी भी फर्में होंगी उद्योग के अंदर, उसको कम से कम सामान्य लाभ अर्जित करना पड़ेगा। नहीं कर सका अगर वह तो उसको दिक्कत होगा। तब क्या करेगी, फर्में छोड़ छोड़ के भागना शुरू कर देंगी इस उद्योग को, और इससे यह इक्विलिब्रियम नहीं मिलेगा इसको। तो फर्म, अब फर्म जाती भी हैं, क्योंकि यह एक पूर्ण प्रतियोगिता बाजार है, तो फर्में आएँगी भी और फर्म यहाँ से जाएँगे भी, दोनों परिस्थितियाँ होंगी। लेकिन उद्योग का कहना है कि वह कब संतुलन में रहेगा, जब फर्मों की संख्या ना तो घटे और ना बढ़े। लेकिन आप जानते हैं यह ऐसा परिस्थिति हमेशा नहीं होता। सामान्य लाभ के लालच में, अतिरिक्त लाभ के लालच में फर्में उद्योग को छोड़कर दूसरे उद्योग के साथ मिल जाती है। तो ऐसी स्थिति में जो है उद्योग अपना दीर्घकालीन संतुलन बरकरार नहीं रख पाता है। तो और फर्म क्यों जाती है छोड़कर? क्योंकि लाभ की लालच में, वो लाभ को अधिकतम करना चाहती है, इसीलिए जाती है। हमेशा फर्म जो है लाभ कमाने के लिए ही बाजार में होता है और उद्योग जो है संतुलन बनाने के लिए होता है बाजार में, ठीक है। तो यहाँ पर था कि सभी फर्में सामान्य लाभ अर्जित करेंगे और उसके प्रत्येक फर्म भी संतुलन में होंगे। जब जब ये सामान्य लाभ फर्म लोग जितने फर्म है इसके अंदर में सबको अगर सामान्य लाभ मिलने लगा तो उद्योग को क्या होगा? उद्योग को भी संतुलन में सामान्य लाभ मिलेगा। और यह कब होगा भाई? जब कहता है यह प्रत्येक फर्म अपनी सीमांत है, मतलब प्रत्येक फर्म अपनी मार्जिनल रिवेन्यू को एमआर को एमसी के बराबर कर ले, ठीक है, तो यह फर्म क्या होगा? सामान्य लाभ को लेते रहेगा और उस परिस्थिति में उद्योग को भी संतुलन मिलता रहेगा, संतुलन बना रहेगा। अब जब ऐसा कंडीशन फर्म अवेलेबल कर लेगा कि एमआर बराबर एमसी हो जाएगा, तो ऐसी परिस्थिति में उद्योग भी फुल इक्विलिब्रियम, फुल इक्विलिब्रियम का मतलब हो गया कि पूर्ण संतुलन में रहेगा। लेकिन शर्त वही है कि फर्म की संख्या ना घटनी चाहिए ना बढ़नी चाहिए। किसकी संख्या? फर्म की संख्या, तभी ऐसा होगा। और उद्यमकर्ता को सामान्य लाभ, और पूर्ण संतुलन में जब रहेगा कौन? उद्योग, तो इसको भी नॉर्मल प्रॉफिट होगा, ठीक है। जब वस्तु की कीमत और जब ऐसा लंबे समय तक चलेगा तब क्या हो जाएगा कि सामान्य लाभ से उत्पादक को औसत लागत में भी शामिल हो जाएगा। मतलब प्राइस जो है वो मार्जिनल रिवेन्यू के बराबर था और यहाँ पर एवरेज रिवेन्यू के बराबर भी हो गया, ठीक है। इसीलिए ग्राफ में ये कंडीशन एम आर बराबर एम सी और ए आर बराबर एम आर का कंडीशन दिया जाता है। ए आर बराबर एम आर और एम आर बराबर एम सी करके जो दिया हुआ है, तो ए आर और एम सी आपस में बराबर नहीं होंगे, अलग अलग तरीके से बराबर है। नहीं, यहाँ पर जो है ए सी होगा, सॉरी माफ़ कीजिएगा लिखने में गलती हो गया। प्राइस जो है वो मार्जिनल कॉस्ट और एवरेज कॉस्ट के बराबर होगा, मतलब प्राइस बराबर A C equal to M C और एम आर बराबर एम सी होगा। यही जो ग्राफ में आपको पढ़ाया जाता है ये वाला, यहाँ पर दोनों केस होता है, ये देखिए ऐसे करके बनेगा, तब दोनों केस आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पर हो गया एम आर बराबर एम सी और ये हो गया ए, माफ़ कीजिएगा एम आर एम सी नहीं, ए सी बराबर एम सी हो गया और यहाँ पर हो गया एम आर बराबर एम सी। ये फिगर आप लोगों को क्लास में कितनी बार चर्चा हुई है।
ठीक है, अब जो है परिस्थितियाँ बदलेंगी तो उद्यमकर्ता को सामान्य लाभ मिलेगा। तो मैं एक बार फिर से बता देता हूँ शॉर्ट में कि दूसरे शब्दों में उद्योग दीर्घकालीन तब होता है जब उसकी रुचि सभी फर्मों में कम से कम सामान्य लाभ अर्जित करे और इसके प्रत्येक फर्म भी सामान्य संतुलन में हो, अर्थात प्रत्येक फर्म की अपनी अपनी सीमांत आय और सीमांत लागत बराबर हो। उद्योग के इस प्रकार संतुलन को फुल इक्विलिब्रियम, पूर्ण संतुलन या स्मरण में उद्यमकर्ता के सामान्य लाभ उत्पादन औसत लागत के सम्मिलित होता है। इसलिए जब वस्तु की कीमत उसकी औसत लागत के समान होती है तो यह अर्थ होता है कि उद्यमकर्ता सामान्य लाभ अर्जित कर रहा है। ठीक है, अब कहता है long run under perfect competition. Long run में क्या कंडीशन होता है, लंबे समय से पूर्ण प्रतियोगी बाजार में उद्योग का संतुलन क्या होता है। Long run under perfect competition, equilibrium of industry, उद्योग का संतुलन दीर्घकालीन में। ठीक है, जब हम पूर्णतः प्रतियोगी उद्योग के दीर्घकालीन संतुलन की व्याख्या करेंगे, वस्तुतः उद्योग का दीर्घकालीन संतुलन की अधिक यथार्थ मतलब डिटेल में बात करेंगे, तो क्योंकि दीर्घकाल में किसी उद्योग में फर्म स्वतंत्र रूप से प्रवेश कर सकती हैं या उसे छोड़कर जा सकती हैं, तो अपने विशेषण में, विश्लेषण में हम यह मानकर चल रहे हैं कि उद्योग के विस्तार से इसमें प्रयोग होने वाले संसाधनों की कीमतें स्थिर रहती हैं। अतः हम कांस्टेंट कॉस्ट इंडस्ट्री, स्थिर लागत के उद्योग के दीर्घकालीन संतुलन का विश्लेषण करेंगे। मतलब जब भी हम दीर्घकालीन उद्योग की बात करेंगे तो दीर्घकालीन उद्योग वाली परिस्थिति में हमेशा मूल्य को, बाजार को और उत्पादक करने वाले, उत्पादन करने वाले उत्पादक के मात्राओं को अस्थिर मान करके हम काम करेंगे। ठीक है, देखिए यहाँ पर किताब में भी लिखा हुआ है कि अल इसके अतिरिक्त दीर्घकाल में कोई फर्म उद्योग कर सकती है या छोड़ भी सकती है। देखिए वो बुक से अच्छा है हमारे पास जो लिखा हुआ है इसी से हम आपको समझा दें ताकि सबों को समझ में भी आ जाए। फेयर नहीं किया हूँ कहीं, ये कॉपी में ही लिखा हुआ है तो इसी से याद किया था सिर्फ। क्योंकि दीर्घकाल में किसी उद्योग में फर्म स्वतंत्र रूप से प्रवेश कर सकती है, उसे छोड़कर जा सकती है। अपने विश्लेषण में हम यह मानकर चल रहे हैं कि उद्योग के विस्तार से इसमें प्रयोग होने वाले संसाधनों की कीमतें स्थिर हैं, अतः हम कांस्टेंट कॉस्ट इंडस्ट्री, स्थिर लागत के उद्योग के दीर्घकालीन संतुलन का विश्लेषण करेंगे। यहाँ पर क्या-क्या स्थिर मान लिया गया? कीमत को स्थिर मान लिया गया, उद्योग में उत्पादन करने की क्षमता है उसको भी स्थिर मान करके हम चल रहे हैं। तो इसके लिए निम्नलिखित आवश्यक शर्तें। सबसे पहले उद्योग वस्तु की मांग तथा उसकी पूर्ति संतुलन में हो, मतलब जो चीज बाजार में उत्पादन की जा रही है या जिस चीज के लिए की जा रही है उसमें यह तीनों चारों चीज होती हैं कि उद्योग द्वारा उत्पादित वस्तु, ठीक है, उद्योग द्वारा उत्पादित वस्तु की मांग की मात्रा मांग की मात्रा के समान हो, मतलब पूर्ति की मात्रा और मांग की मात्रा दोनों आपस में बराबर हो, जहां पर मांग और पूर्ति पर एक दूसरे को काटते होंगे। मतलब ऐसी परिस्थिति उत्पन्न होगी। जो मैंने ग्राफ में आपको भी बताया ना, पीछे में एक ग्राफ था अभी ये वाला, ये केस होना चाहिए कि जितनी मांग की मात्रा उतनी पूर्ति की मात्रा और जिस बिंदु पर ये कटा वो होना चाहिए। ये ऐसा परिस्थिति एक पहला शर्त यही है। दूसरा शर्त कहता है कि इनमें सभी फर्म दीर्घकाल में अपने प्लांट को समायोजित कर सकते हैं। मतलब कि इंडस्ट्री मान लीजिए जो बनाए थे अभी हम इंडस्ट्री वाला फोटो ये नहीं है, ठीक है, यहाँ पर मान लीजिए है ये वाला पार्ट, देखिए हम आपको बता रहे हैं मोड़ के, चूंकि ट्रायंगल लिखा हुआ है वो दूसरा फिगर है, कि मान लीजिए कि ये एक बहुत बड़ा क्या है मेरा उद्योग है और इसमें जो फर्म है इनकी संख्या निश्चित होनी चाहिए और उद्योग तभी संतुलन में रहेगा, ठीक है, उद्योग के अंतर्गत फर्म। तो कहता है कि इनमें सभी फर्म दीर्घकालीन में अपने आ, समायोजित करती हैं, इसके लिए वे मांग में पूर्ति द्वारा, तो समायोजित कैसे करेंगी, तो मांग और पूर्ति पर निर्धारित कीमत को अपने एलएमसी मतलब लॉन्ग रन मार्जिनल कॉस्ट को समान करती है। मतलब इस केस में वो क्या करेगी कि प्राइस को एलएमसी के बराबर कर देगी, लॉन्ग रन मार्जिनल कॉस्ट के बराबर, किसके, प्राइस को एलएमसी के बराबर, ठीक है, तथा उसके अनुरूप प्लांट का आकार बना, इसके अनुरूप जो है वो अपना फर्म को कहेगा कि आप अपना लाभ अर्जित करते रहिए और हमको संतुलन की अवस्था में बनाए रहने दीजिए, बने रहने दीजिए। अब इससे आगे का पार्ट जो है क्या कहता है, तीसरा पॉइंट क्या कह रहा है कि उद्योग के दीर्घकालीन संतुलन के लिए आवश्यक है कि इस स्थिति में बाहर से फर्म का प्रवेश करना कोई प्रवृत्ति या हो और ना ही उद्योग में कार्य कर रही हो। मतलब इसमें फर्म की संख्या अगर ये मान लीजिए दो ही था तो अंत तक दो ही रहना चाहिए, चेंज नहीं होना चाहिए। अगर चेंज होगा तो यह जो परिस्थिति है प्राइस बराबर L M C long run marginal cost, वो गड़बड़ा जाएगा, उद्योग का प्रॉब्लम कर जाएगा। अन्यथा उद्योग को जाना चाहती हैं, मान लीजिए कि इसमें बहुत सारी फर्में ऐसी भी होंगी जो दूसरे उद्योग के साथ काम करना चाहती होंगी, तो वो नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा नहीं, अगर ऐसा होता ये लोग छोड़ के नहीं जाए तो इनको तो नॉर्मल प्रॉफिट होगा और उद्योग भी संतुलन में अपना सामान्य लाभ अर्जित करेगा, अर्थात उनके आर्थिक लाभ शून्य होंगे। लेकिन क्या होगा कि अब मान लीजिए कि फर्म सौ पेटी सौ यूनिट का प्रोडक्शन कर रहा है और सौ यूनिट के दाम के बराबर ही उसको इनकम हो रहा है, तो इसका मतलब वो सामान्य लाभ प्राप्त कर रहा है, लेकिन उसका जो इकोनॉमिकल वैल्यू होगा, मतलब टोटल कॉस्ट जो वो लगा करके अपना टोटल रेवेन्यू जैसा चाह रहा है वो इच्छा कि हम अपने जो है लाभ को अतिरिक्त करें, मतलब लाभ को पाए से दिखाते हैं, ध्यान दीजिएगा कि लाभ को हम पाए से दिखाते हैं, टोटल रेवेन्यू मतलब कुल आय और टोटल कॉस्ट, ये केस अगर होता है, इसी लालच में फर्में क्या करती हैं, उद्योग को छोड़ देती है, मतलब जो टोटल रेवेन्यू है वो बड़ा हो जाता है टोटल कॉस्ट से, ठीक है। अब कहता है कि उद्योग क्या है, आर्थिक लाभ शून्य हो जाएगा। जब तक ये अगर फर्म अपना नहीं करेगा तो फर्म चल नहीं सकता, इसीलिए बहुत सारी फर्में बंद होती हैं और नई फर्में आती हैं बाजार में, लेकिन उद्योग कभी बंद नहीं होता है, ठीक है, के लिए आवश्यक है। तो क्या कहा कि आर्थिक लाभ शून्य, अतएव उद्योग के दीर्घकाल के लिए संतुलन आवश्यक है, मतलब फर्मों की संख्या और उद्योग का जो समन्वय है वो हमेशा एक जैसा बना होना चाहिए। अतः अंत में जब फर्में छोड़कर जाने के लिए विवश हो जाती हैं उद्योग को, तब वही प्राइस जो एलएमसी के बराबर था अब वो हो गया एलएसी के बराबर, मतलब लॉन्ग रन एवरेज कॉस्ट के बराबर हो गया। तो ऐसी परिस्थिति में हम कह सकते हैं कि प्राइस बराबर एलएमसी बराबर एलएसी हो गया आपका क्लियर यहाँ पर। इसके बाद की जो परिस्थिति है वो आप समझ लीजिए। संक्षेप में हम कह सकते हैं कि पूर्ण प्रतियोगिता उद्योग के लिए दीर्घकालीन संतुलन में यह शर्त सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये वाला पी बराबर एल एम सी बराबर एल ए सी, ठीक है। अब इस पर एक है ग्राफ, तो मैं आपको ग्राफ बता देता हूँ ताकि सबों को समझ में आ जाए भाई ग्राफ, क्योंकि ग्राफ को लेकर के ही चर्चा। और इसके बाद अब सवाल में कुछ नहीं है, अब ग्राफ यही वाला है जो आपके सामने खुला हुआ है, ध्यान से देख लीजिए, ग्राफ यही वाला है, इसको आप लोग ध्यान से देखिए। ट्राइपॉड गिर गया था इसीलिए मैं वीडियो पॉज कर दिया था, तो यही वाला ग्राफ है, तो तकनीकी खराबी के लिए माफ़ी चाहूँगा। तो ये जो ग्राफ है इसी ग्राफ पर अब चर्चा करेंगे। तो देखिए यह जो क्षेत्र है वो लाभ का क्षेत्र है, ध्यान से देखिए, यह जो क्षेत्र बताया जा रहा है वह लाभ का क्षेत्र है। और ये जो बड़ी वाली रेखा है एल ए सी, ये जो आप देख रहे हैं यह वही है जिसमें कि अंत में जाकर के फर उद्योग जो है अपना रेखा बनाता है। लेकिन सबसे पहले क्या होगा कि जो लाभ है, देखिए एस एम सी वन और एस ए सी वन, यह जो दोनों लाइनें हैं यह दोनों बता रही है कौन सी, फर्मों की पूर्ति और मांग वक्र को, ठीक है, यह दोनों लाइनें। और यहाँ पर वह परिस्थिति को बता रही है जब वह अपनी कीमतों में बदलाव करना चाहता है या अधिक लाभ लेना चाहता है। तो जब वह लाभ एल ए सी के पार से गुजरा, मतलब जब वह लाभ के क्षेत्र में था, कौन, सामान्य लाभ इसको हम कह सकते हैं, किसकी, फर्म की, लेकिन उद्योग संतुलन में था, ठीक, उद्योग संतुलन बनाने के लिए चल रहा था आगे, लेकिन जैसे ही फर्म लाभ से अतिरिक्त लाभ की ओर जाना शुरू कर दिया, फर्मों का अपना सोच बढ़ने लगा, तो प्राइस जो है वहाँ से घटने लगा, क्योंकि मांग भी प्रभावित हो रहा है, फर्म जाने के लिए धड़पड़ कर रहा है कि हम दूसरे उद्योग से मिल जाए। तो ऐसी परिस्थिति में क्या होगा कि यह दशा आ जाएगी कि मांग वक्र जो है पूर्ति वक्र से छोटी हो जाएगी और दशा एफ वाले पॉइंट पर बनेगी, और ये एल एम पूरा एल ए सी जो यहाँ से यहाँ तक आपको दिख रहा है वह जैसे ही इस दशा पर आएगी तो फर्म और उद्योग दोनों को फायदा हो जाएगा, दोनों सामान्य लाभ करने लगेंगे और बाजार भी संतुलन में आ जाएगा, ठीक है। और यह जो आपको इधर फिगर दिखा है पदार्थ की मात्रा कि यह कैसे एस आर एस वन से एस आर एस टू पर आया, तो इसका मतलब है कि जब पी वन की मात्रा और एन वन, पी वन मूल्य पर एन वन मात्रा बाजार में मिल रहा था उस समय पूर्ति वक्र इतना था, लेकिन जैसे ही उसका प्राइस गिरा तो पूर्ति वक्र दाहिनी ओर नीचे की ओर बढ़ गया। इसका मतलब पूर्ति वक्र प्रभावित हुआ किस कंडीशन से, तो जब प्राइस एल एम सी और एल ए सी के बराबर हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर यह सवाल ग्राफ के साथ आपका क्लियर है। अब इस पर है ग्राफ का एक्सप्लेनेशन। तो ग्राफ का एक्सप्लेनेशन आप अपने घर पर भी पढ़ करके लिख सकते हैं, अपने से भी ग्राफ का एक्सप्लेनेशन बना सकते हैं। ग्राफ का एक्सप्लेनेशन आप हमको पूछिएगा तो हम यहाँ पर आपको दिखा देते हैं। यही है एक पेज ग्राफ का एक्सप्लेनेशन जो कि मेरे पास है लिखा हुआ। देखिए, उद्योग के दीर्घकालीन संतुलन को निम्न रेखाचित्र स्पष्ट किया जा सकता है। रेखाचित्र बी में डीडी उद्योग द्वारा उत्पादित मांग वक्र तथा एस आर एस वन उसके उत्पादित लाभकालीन पूर्ति वक्र, जिससे उद्योग में वर्तमान फर्मों को पूर्ति वक्र की क्षैतिज रूप से जोड़कर प्राप्त किया गया। मांग वक्र डीडी तथा पूर्ति वक्र एस आर सी वन परस्पर बिंदु आर पर कट रही है, आर पर कट रही है। सेकेंड फिगर यहाँ पर जो बनाया देखिए, ये आर पर कट रहा है, यहाँ पर यही फिगर है, छोटा वाला का बता रहे हैं। इस प्रकार कीमत ओ पी वन उद्योग से उत्पादन की मात्रा ओ एन पर निर्धारित हुई। एक पूर्ण प्रतियोगिता फर्म ओ पी वन कीमत की स्थिर मानकर अपने वर्तमान प्लांट के कार्य करके शॉर्ट रन मार्जिनल कॉस्ट को प्राप्त करेगा। मतलब अल्पकालीन लाभ के लिए फर्म जिम्मेदार होती है और दीर्घकालीन संतुलन के लिए उद्योग। तो परिणाम स्वरूप रेखाचित्र ए प्रदर्शित करेंगे। तो इसके लिए फिर हम रेखाचित्र ए पर जाएंगे, ये वाला पार्ट फिगर पर जाएंगे और यहाँ पर चर्चा होगी। अब सुनिए यहाँ पर का रेखाचित्र ए पर यह प्रदर्शित करता है कि कीमत ओ पी वन ई पर बिंदु संतुलन में है। मतलब यह जो लिखा हुआ है यहाँ पर ओ पी की मात्रा से यहाँ पर यह संतुलन में है, ये ये पॉइंट में देखिए यहाँ पर मैं थोड़ा सा फोटो बड़ा कर दूं ताकि सबों को समझ में आ जाए सही से कि यहाँ पर जो यह लिखा हुआ है ट्राइपॉड, बात है कि मेरा ट्राइपॉड टूट गया, थोड़ा सा दिक्कत होता है बनाने में वीडियो, क्या करूँ, आर्थिक परिस्थिति ऐसी नहीं है कि ट्राइपॉड नया लेने का हालात बने, और ट्राइपॉड भी अलग-अलग टाइप के हैं, सिग्निफिकेंस उसका अलग-अलग है, तो समझ में मेरे को नहीं आता है। तो समय अच्छा हो गया है, लेकिन अब थोड़ा सा ही बचा है, मैं आपको लास्ट अच्छे से बता दूं ताकि क्वेश्चन अधूरा ना रह जाए, फिगर को ही मेन समझना है। तो क्या कहा कि ई पॉइंट जो है वो ई पॉइंट संतुलन की अवस्था को बता रहा है, ये वाला पॉइंट कब बता रहा है, जब वो ओपी की मात्रा को देता है। और उद्योग द्वारा उत्पादन की मात्रा ओ क्यू वन अल्पकालीन सीमांत लागत वक्र एस एम सी वन के ई पर संतुलन है, और ये जो S M C one E के कारण संतुलन में है। इस प्रकार अल्पकालीन में ओ क्यू मात्रा उत्पादित होती रहेगी, ओ क्यू मात्रा ये ओ क्यू वन मात्रा उत्पादित होती रहेगी और फर्म अपना लाभ कमाएगा। देखिए इसीलिए यहाँ पर लाभ लिखा हुआ है। किंतु दीर्घकाल में दो शक्तियां कार्य करेंगी, प्रथम फर्म लाभ के लिए वृद्धि करने के लिए आगे अपने प्लांट को समायोजित करेगी और दूसरी असामान्य लाभ से आकृष्ट होकर फर्में उद्योग में प्रवेश करेंगी। यहाँ पर लाभ की इस परिस्थिति को हासिल करने के लिए दूसरे फर्म भी यहाँ पर ज्वाइन करेंगे। ऐसी परिस्थिति में price L M C one, price का दाम L L A C one के बराबर हो जाएगा एल एम सी वन के बराबर, जो प्राइस ए आर बराबर एम आर और प्राइस टू भी ए आर एम बराबर एम आर के कंडीशन को बता रहा है, जो मैंने आपको पेपर में भी लिख के बताया था। यहाँ पर पेपर मैं दिखा देता हूँ, ये जो मैंने लिखा था Price L M C one L S C के बराबर, इसका अर्थ है कि ए आर बराबर एम आर बराबर प्राइस हो जाएगा। यहीं कहीं पर था, मैं लिखा था, किसी और पेज में होगा, ठीक है। मैं समझाने के दौरान मैं लिख रहा था यहाँ पर, देखिए प्राइस बराबर एम सी बराबर ए सी बराबर एम सी, ए आर बराबर एम आर करके जो कंडीशन दिया गया वही है। तो इस तरह से स्मरण रहे कि उद्योग के दीर्घकालीन संतुलन के उपयुक्त विश्लेषण से हमने उद्योग को कंस्टेंट कॉस्ट इंडस्ट्री की मान्यता दी है। संतुलन का अर्थ यहाँ पर सिर्फ संतुलन बाजार में लाभ के लिए नहीं हुआ, कॉस्ट क्या है इसका मेन उद्देश्य, कांस्टेंट कॉस्ट इंडस्ट्री है, ठीक है। तो इस तरह से संशोधन में मांग वृद्धि और उपयोग, उपयोगिता में वृद्धि होने के कारण कीमत में कोई वृद्धि हो भी जाएगी तो उद्योग जो है उसे औसत लागत के साथ जो है ऊपर नीचे की ओर कर।